बिहार एक ऐसा राज्य है जहां हर दिन हर महीना एक वीडियो वायरल हो जाता है और अब बिहार का ही एक वीडियो मुखिया जी के बेटी का वायरल हो रहा है। पिछले चार दिनों से सोशल मीडिया पे इनका वीडियो जमकर धमाल मचा रहा है, बवाल मचा रहा है। नाम है दिशा कुमारी, बंगाल की रहने वाली है, डांसर है, आर्केस्ट्रा में काम करती है और काफ़ी बेबाकी से अपनी बात पिछले चार दिनों से मीडिया में आके बोलती है। दिशा हमारे साथ है। दिशा, कैसी हैं आप?
मैं मैं ठीक हूँ।
पिछले चार दिनों से तो आप फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे छाई हुई हैं, क्या कर दी हैं?
आ, वो तो मैं नहीं देखी बट आप लोग आ रही हो तो मालूम चल रहा है और मेरा फ़ोन तो चोरी हो गया तो मैं कुछ देख नहीं पा रही हूँ।
हम्म। कैसे चोरी हो गया?
हम प्रोग्राम ख़त्म करके आ रही थी तो गाड़ी के अंदर से हाथ घुसा के ले लिया।
किसने ले लिया? साथ के लोगों ने लिया या फिर राह चलने वाले लोगों ने ले लिया?
नहीं कोई दूसरा कोई ले लिया पता नहीं कौन।
आप तो बंगाल से आती हैं, कोलकाता, हावड़ा, हुगली, उत्तर दिनाजपुर, मुर्शिदाबाद, उस इलाके से आप आती हैं। बिहार में कितने दिनों से रह रही हैं आप?
आ, मैं तीन साल पहले मतलब पहले बार मैं बिहार में पैर रखी थी तो आती हूँ जाती हूँ जैसे कि लगन में बारात के काम में आती हूँ बीस दिन के लिए चली जाती हूँ तो ऐसे करके और आकरा पहली बार मेरा।
क्या लगता है बिहार का अच्छा खाने पीने से लेके कपड़ा लत्ता तक और कपड़े लत्ते से लेके घूमने का क्या अच्छा लगता है बिहार का आपको?
हम कहीं उतना निकालते नहीं और अभी तो एडजस्ट कर लिया खाना पहला पहला बहुत दिक्कत होता था अभी बहुत सारा कलकत्ता का चीज़ मिलता है पहले नहीं मिलता था।
हम्म। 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 जैसे कोलकाता में मछली भात है, सुबह जब लोगों की आँख खुलती है तो पूड़ी और सब्जी खाते हैं, लेकिन बिहार में उस तरह की चीज़ें आपको मिल रही है, मिल पा रहा है?
आ, हाँ अभी मिलता है ना तो पहला दिक्कत होती थी तो अभी सब कुछ मिलता है।
हम्म, हम्म। मेरा आपसे ये सवाल था कि बिहार का क्या चीज़ आपको अच्छा लगता है?
हम ना उतना घूमते नहीं और ना निकालते।
हैं।
जनता के बारे में बोलेंगे तो अलग कुछ है तो हम सोचे नहीं अब जनता के बारे में बोल रहे हो।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो जनता तो बहुत ही अच्छा है इतना सपोर्ट इतना प्यार मेरे को इतना कम टाइम पे मेरे को दे दिया है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। कब से इसकी शुरुआत की? क्या सोचा था कि लाइफ में डांस करना है, आर्केस्ट्रा में काम करना है, क्या सोचा था आपने या फिर अचानक से ज़िंदगी इस तरह से मोड़ ले ली?
अचानक से हो गया सब कुछ।
हम्म, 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 हम्म। क्या बढ़ने का क्या सपना क्या था?
आ, सपना तो है आ, आगे और बढ़ूंगी।
हम्म, हम्म।
अभी वो छोड़कर कोई कोई सपना नहीं देख रही हूँ तो आगे बढ़ना है सबके साथ काम करना है मिलजुल के।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। पढ़ाई लिखाई कहाँ तक की है दिशा?
ग्रेजुएशन कंप्लीट।
क्या है ऑनर्स?
हाँ?
ऑनर्स पेपर क्या था आपका?
Physical education.
अच्छा अच्छा। आइए बताइए कि आप मुखिया जी की बेटी हैं। मुखिया जी के बारे में कहा जाता है कि मुखिया जी का एक चेहरा, एक नाम, एक नमरूद होता है, लेकिन मुखिया जी की बेटी जब स्टेज पे नाचे और लोग पैसे उड़ाएं, भद्दे भद्दे बातें करें, तो फिर मुखिया जी पे कमेंट होने लगता है। ऐसे में दिशा क्या कहना चाहती है अपने इस चीज़ों को लेकर?
अ, ये थोड़ा मैं बड़ा कर कर ही बोलना चाहती हूँ,
हाँ एकदम एकदम बोलिए, दर्शक सुनना चाहता है।
क्योंकि जब मैं पहले डांस कर रही थी तो घर में बहुत दिक्कत होता था, लोग उल्टा सीधा बोलता था मुखिया का बेटी ये कर रहा है वो कर रहा है, उधर का लोग भी। बट उधर मुखिया को उतना मतलब जितना बिहार में प्यार देता है, वैल्यू देता है, तो कलकत्ता में उतना केयर नहीं करता है। चलो मुखिया है तो क्या हुआ, इंसान ही है। तो ऐसा मतलब अब जब सब लोग मेरे को प्यार देने लगा है कलकत्ता में, अ, सब लोग अब सपोर्ट करने लगा है, ऐसे कि गांव के आसपास गांव में बगल में जिन लोगों के साथ हम पढ़ाई किए वो लोग, मेरा थाना का स्टाफ लोग देख रहा है मेरे वीडियो, सब लोग पसंद कर रहा है। तो वो लोग खुद मेरे पापा को बोले जो आप आपका बेटी को मना मत करिए, वो आगे बढ़ रहा है, उसको बढ़ने दीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म। दिशा की दोस्त है जो साथ में पढ़ती थी, खेलती थी, कूदती थी, आज वो कहाँ है, दिशा कहाँ है? क्या दिशा गांव जाती है तो वो लोग मिलने आती है?
नहीं, एक्चुअली भगवान जो करता है अच्छे के लिए करता है। जिस वक्त हम उन लोगों के लिए किए थे, एक साथ पढ़ाई करते थे, उस टाइम ही खाली वो लोग मेरे साथ मिलते थे। उसके बाद जब हम थोड़ा बिछड़ गए तो अच्छा दोस्त होता तो मेरे साथ ज़रूर मिलता। भेंट होता है, गांव का ही ना आसपास बाजू में है तो भेंट होता है, बट बातचीत कोई नहीं करता है, तो इसीलिए हम भी नहीं करता है। बट और एक चीज़ बोलना चाहती हूँ, अभी इस टाइम पे सब लोग मैसेज करता है, मतलब आ, हम्म, मतलब दोस्त भी नहीं, मतलब क्लासमेट हैं, तो तू इतना बड़ा हो गया है, बहुत पैसा कमा रहा है, तेरा लाइफ तो बन गया है, ऐसा कुछ बोलता है, ऐसा कुछ बोलता है।
हाँ बोलिए बोलिए। हम्म, दोस्त लोग आपके? हाँ। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म, तुम तो ब्रांड बन गई, लोग तुम्हारे साथ सेल्फी लेते हैं।
तो तभी वो लोग मेरा खबर नहीं लिया, तो अब लेकर क्या करेगा।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। दिशा कितना खुश है इस काम को करके?
मैं बहुत ही खुश हूँ, लोग मेरे को पहचान रहा है, मेरा एक अलग पहचान बन गया है।
हम्म हम्म। अच्छा दिशा, एक बात आपसे हम जानना चाहेंगे, जिस तरीके से जब लड़की स्टेज पे जाती है, डांस करती है, अ, कम शॉर्ट कपड़े पहन के जो प्रदर्शन करती है, तो देखने वालों की अंबार लग जाती है, पैसे भी उड़ते हैं, लेकिन क्या दिशा जिस काम को करती है लोग इन चीज़ों को देखते हैं, पैसे भी लोग उड़ाते हैं, क्या कहना है इसके बारे में? एक डांसर की ज़िंदगी किस तरीके से बीतती है सुबह से लेकर शाम तक का?
आ, हम कलकत्ता के बारे में बोलूँगी ना तो वहाँ पर इज्जत देता है, शॉर्ट लॉन्ग ये सब उतना नहीं मानता है। बट होता है ऐसा गांव, जिस गांव में एकदम गांव टाइप का जो एरिया होता है तो वहाँ पर बोल देता है जो यहाँ थोड़ा लॉन्ग ड्रेस पहन के डांस करना है, और थोड़ा अलग अलग जगह बोल देता है तो आपको शॉर्ट ड्रेस के लिए लेकर आई आ, आई हूँ, तो पहले से ही शॉर्ट ड्रेस करके एंट्री करिए।
हम्म, हम्म,
तो और बिहार कुछ अलग है, तो शॉर्ट ड्रेस पहन के इधर वायरल हो जाऊँगी मैं कभी सोचा नहीं थी।
हम्म, लेकिन बिहार ने एक नया चीज़ दे दिया आपको।
हाँ, ये मानना पड़ेगा, जो शॉर्ट ड्रेस में भी मतलब बिहार में वायरल होता है, क्योंकि ज़्यादातर सब लड़की जितना वायरल गर्ल थी सभी लहंगा पहन के वायरल हुआ है, खाली एक मैं ही हूँ जो <laughs> मैं वायरल हो गई हूँ शॉर्ट ड्रेस में।
हम्म। दिशा की इस खूबसूरती का क्या राज है? जब दिशा जब स्टेज पे चढ़ती है तो फिर तो क्या कहना है भाई, जो है काफ़ी पैसे भी लोग उड़ाते हैं, तालियां भी बजाते हैं, लीलकारियाँ भी बजती हैं और काफ़ी जो माहौल है वो काफ़ी खुशनुमा हो जाता है। क्या राज है, क्या इस खूबसूरती का क्या राज है?
खूबसूरती नहीं कहूँगी ये आ, मतलब खुद को खुद सोचना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। आप क्या गाना देंगे तो ऑडियंस मेरे को पसंद करेगा, प्यार करेगा।
हम्म,
ऑडियंस क्या गाना चाहता है, क्या कपड़ा मतलब ड्रेसअप चाहता है, तो इसीलिए ऑडियंस ऑडियंस ज़्यादा प्यार करने लगा।
हम्म, हम्म। मैं आपके साथ चार घंटे से आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था कि आप मेरे से बात करें। जब आप स्टेज पे डांस कर रही थी तो दर्शक ये कह रहे थे कि दिशा को लाइए, दिशा को लाइए, दिशा को लाइए। बाकी भी आपके साथ डांसर थी, लोग उनको सुनना देखना पसंद नहीं करते थे। तो क्या उन लोगों के सामने क्या ऐसा कर देती है कि दर्शक टूट पड़ता है आपको देखने के लिए?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। और मेरा पहले बोल देते ट्रॉली पे डांस करना थोड़ा दिक्कत होता है, क्योंकि बंगाल पे पहले से भी स्टेज परफॉर्मेंस करती हूँ, तो स्टेज में सबसे बेहतर होता है।
हम्म,
और ऐसा कुछ नहीं है, सब लेडीज़ मतलब मैं जैसे कि पहले छोटी थी, मतलब जैसे कि नॉर्मल लड़की जैसा डांसर थी, तो आप सब लोग पहचानने लगा, तो मेहनत कर, करेगा तो ज़रूर हो जाएगा।
हम्म, हम्म। कितने दिनों से आप मेहनत इस काम को कर रही हैं?
आ, मैं तो मतलब टोटल में छः साल से मैं इस लाइन पे हूँ और बिहार में तीन साल से हूँ, बट एक साल हो गया है बंगाल पे सब लोग मेरे को पहचानना है, ठीक है।
हम्म, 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 लेकिन चार दिन में आप वायरल हो गए, क्या ऐसा कर दिए?
हाँ, तो <laughs> क्योंकि और मेरा जो मतलब बंगाल में जिसके पास जिसके लिए हम उठे यूट्यूब में वो लोग वीडियो छोड़ा है भैया, तो वो भी बोलता तो तुम्हारे अंदर कुछ टैलेंट है जिसलिए यहाँ का लोग भी तुमको पसंद करता है।
हम्म,
और हम बिहार में आई तो हम बोलते थे भैया माही मनीषा बिहार में बहुत वायरल है, काजल राज बहुत, हाँ बहुत वायरल है काजल राज।
आप खुद कहती थी? हाँ हाँ हाँ
तो बोलता है जो तो क्या हुआ उसके डांस हम देखे उतना खास नहीं है जितना तुम करते हो, तो तुम कोशिश करो ज़रूर होगा, ये मेरा मतलब आशीर्वाद है, ये मेरा दिल से कह रही हूँ, तुम कोशिश करते रहो।
हाँ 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 हाँ। लेकिन आज दिशा खुद ही वायरल हो गई।
और एक बात सही है, भैया जो बोलता है वो हो जाता है, तो <laughs>
हाँ। मतलब पूरा खुश है, गदगद है दिशा आज।
हाँ खुश तो बहुत हूँ।
कल किसी और की तुलना कर रही थी और आज खुद दिशा का लोग कॉपी कर रहा है,
हाँ ये बात तो सही है।
है ना? अच्छा दिशा, एक बात और जानना चाह रहे हैं, दर्शक भी जानना चाहता है, जब आप स्टेज पे जाती हैं, डांस करती हैं, लोग भीड़ इकट्ठा कर देते हैं, जो पैसे लोग आपको देते हैं, जो पैसे लुटाते हैं, उस पैसे में हिस्सा आपका कितना होता है और जो जिनके लिए आप काम करती हैं उसका कितना हिस्सा होता है? क्या इसका राज क्या है?
जो टिप्स हम लोगों को मिलता है तो टिप्स जो हाथ में देता है वो हम लोगों को रह जाता है।
हम्म, हम्म,
और कोई कोई मालिक ऐसा होता है जो मतलब थोड़ा मतलब अच्छा नहीं है, वो लोग ले लेता है।
हम्म, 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 अच्छा,
और जो लोग आकर स्टेज में टिप्स उड़ा कर चला जाता है तो हम लोगों को नहीं होता है।
हम्म, हम्म, अच्छा। दिशा, एक बात और जानना चाहेंगे, जो लड़कियां डांस करती हैं, डांसर हैं, आर्केस्ट्रा में काम करती हैं, कितनी सुरक्षित कितनी है, क्या है उसका जीवन शैली, कितना सुरक्षित कितना है?
नहीं, आर्केस्ट्रा काम करने वाला लड़की का मतलब कोई सुरक्षित नहीं है।
बहुत छेड़खानी करता है, बहुत गलत नज़र से देखता है।
हम्म, छेड़खानी कौन करता है?
तो
सर सड़क पे चलने वाले लोग छेड़खानी करते हैं या जो उसका जो अ, मतलब आर्केस्ट्रा के अंदर जो रहते हैं परिवार की तरह वो लोग करते हैं?
अब वो तो नहीं बोल पाएँगे, ऐसा ऐसा कई कई जगह होता है जो गाँव का जो लोग होता है वो लोग करता है। अब किसी किसी जगह पे ऐसा होता है जो लोग बुला कर ले गए वो लोग खुद करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। क्या दिशा के साथ भी कभी इन चीज़ों को देखने का मौका मिला है? कभी दिशा के साथ भी ऐसा कभी हुआ है क्या?
हाँ हुआ है।
कब हुआ है ज़रा बता दीजिए।
जब मैं पहले पहले बिहार में आई हूँ, मतलब पहले का एक साल पहले भी मैं एक बार एक जगह बहुत मतलब मारपीट हुआ था मेरे साथ।
हम्म। आपके साथ हो गया था तो फिर क्या हुआ था, आगे क्या हुआ था?
हाँ। आगे क्या हुआ था, मारपीट ही हुआ था।
हाँ, चोट भी लगी थी दिशा को? चोट।
आ, मेरे को चोट लगा, उसको भी चोट लगा था, तो वो बोल नहीं चाहती हूँ, बस यहाँ पर ही।
अच्छा अच्छा। महीने का कितना कमा लेती हैं?
अम, बस अच्छा ही कमा लेती हूँ जितना भी है, क्योंकि मैं बिहार में उतना आती नहीं हूँ, कभी कल आती हूँ और जब आती हूँ ऐसा शायद हो जाता है एक लाख।
बता दीजिए ना। अरे हम मांगेंगे नहीं आपसे, बता दीजिए। हम्म हम्म। एक लाख रुपया महीने का?
अब मतलब अभी तो सब लोग जानने लगा, पहचानने लगा ज़्यादा मतलब पेमेंट।
अब तो काम भी काफ़ी आपको मिलेगा।
हाँ।
तो उस पैसे में से दिशा कितना अपने पे खर्च करती है, परिवार के लोगों को कितना देती है?
उम, परिवार को लोगों को ऐसे मैं नहीं देती हूँ, जैसे कि कोई गिफ्ट हो गया, सरप्राइज़ हो गया, ये सब चीज़ों में मैं देती हूँ।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और उम, ऐसे मतलब जो नॉर्मली पैसा वह नहीं माँगता है कभी घर वाला।
हम्म। आगे क्या करने का सोचा है, क्या करेंगे? इसी फील्ड में रहना है या कुछ बेहतर करना है?
नहीं अ, डांस छोड़ देना है, मतलब ज़्यादा दिन तक इसमें नहीं रहना है।
मतलब वायरल होके पहचान बना के छोड़ देना है।
हाँ, मतलब छोड़ देना मतलब अभी नहीं छोड़ूँगी, एक साल दो साल बाद ही छोड़ूँगी।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। एक और सवाल है कि दिशा, समाज में जो लड़कियाँ डांस करती हैं, स्टेज प्रोग्राम करती हैं, उसके लिए क्या कहेंगे आप? अगर वो आना चाहती हैं तो संदेश क्या होगा आपका?
नहीं, ज़रूर डांस करना चाहिए। डांस एक कला होता है, भगवान खुद डांस करता था, भगवान महादेव भी नृत्य किया है, तो ऐसा कुछ नहीं है, डांस सबके अंदर नहीं होता है।
हम्म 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 हम्म
सबके अंदर होता तो सबको ही स्टेज में जाकर डांसर बन जाता।
हम्म हम्म हम्म
तो अंदर डर को हटाइए, खुद स्ट्रांग बनिए और आगे बढ़ते रहिए।
हम्म हम्म। खूबसूरत बाल लाल है, आपके जो नाखून है वो काले हैं और बदन पे कई टेटू बने हुए हैं, इसके क्या राज हैं? क्या ये खूबसूरती के लिए बना रखी हैं या फिर जो डांसर होती हैं, जो काम करती हैं, क्या उनको ये करना ज़रूरी होता है? क्या है इसका राज?
नहीं, ज़रूरी नहीं कहूँगी। जो लोग मॉडलिंग करता है, मतलब मॉडल होता है, तो लोग नॉर्मली डांसर जो लोग है तो टैटू नॉर्मली बनाते हैं हर लोग।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, आप मुखिया जी की बेटी हैं, पिताजी मुखिया हैं, माताजी मुखिया हैं, लेकिन खबर का हेडलाइन बन जाता है मुखिया जी की बेटी हो गई वायरल, मुखिया जी की बेटी ने बिहार में कर दिया कमाल, चार दिन से खूब हो रही वायरल। तो क्या पापा का फ़ोन भी आता है, तुम क्या कर रही हो, मेरे नाम को बदनाम कर रही हो, ऐसे मत करो, ये करो वो करो, क्या ऐसा कभी सुनने को मिला? पापा ऐसा कुछ बोलते हैं?
एक्चुअली मेरे घर में मतलब पापा मम्मी हिंदी तो मैं खुद हिंदी पढ़ नहीं पाती हूँ।
हमको तो आश्चर्य लग रहा है। मैं भी बंगाल गया था, बंगाल चुनाव में कवर करके आया था, काफ़ी दिक्कतें होती थी बोलने में, लेकिन आप इस तरीके से मुझसे बात करें, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि दिशा एक बंगाली लड़की मुझसे बात कर रही हैं।
और एक्चुअली मम्मी पापा हम हम खुद हिंदी पढ़ नहीं पाती हूँ, मम्मी पापा तो और नहीं पढ़ पाता है, तो भोजपुरी मतलब ये सब नहीं देखता है, बांग्ला ही ज़्यादातर देखता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और पापा मम्मी इतना मेरे ऊपर विश्वास है, कुछ भी करूँगी ठीक ही क, मतलब करूँगी, अच्छे के लिए करूँगी।
मतलब आपने जो काम किया है, बेहतर काम, पापा और मम्मी काफ़ी आप पे विश्वास करती हैं।
बहुत विश्वास करता है क्योंकि वो मतलब जगह बनाकर आई हूँ। और ये जो लोग मतलब कर रहा है ये तो सबका काम ही है जो जैसे कि हो गया, मैं एक यूट्यूबर हूँ खुद, तो मैं चाहती हूँ क्या ऐसा हेडलाइन दूँ, क्या ऐसा थंबनेल दूँ, हाँ जो मेरा व्यूज़ बढ़े।
हम्म, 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 खबर का हेडलाइन क्या दे दूं, थंबनेल क्या बना दूं, पोस्टर। हाँ, लेकिन हाँ, हाँ, हाँ,
तो और मैं चाहती हूँ ऑडियंस को मैं कहना चाहती हूँ आप पहले उसी के बारे में जाने पहचाने, फिर उसको मतलब बोलिए।
हाँ, अच्छा अच्छा, दो लाइन दर्शक के लिए आप कुछ गुनगुना दीजिए, दो लाइन, सिर्फ दो लाइन,
ये रिक्वेस्ट मेरे से मत करिए ना।
दो लाइन खाली गुनगुना दीजिए, सुनना चाहता है, आपके ज़बान से सुनना चाहता है, दो लाइन मेरे आईडी पे बोल दिए, करोड़ों लोग आपको देखेगा, दो लाइन गुनगुना दीजिए जो आपको बढ़िया लगता है, जो आपको याद है।
मेरे से मेरे से मेरे से नहीं होगा, मालूम नहीं, बहुत शर्म आती है मेरे को।
काहे, आप तो स्टेज पे गाती है ना, स्टेज पर
स्टेज पे मैं लिपसिंग करती हूँ बट ऐसा
दो लाइन गुनगुना दीजिए, क्या दिक्कत है, अरे गुनगुना दीजिए दो लाइन, अरे इसमें दिक्कत क्या है।
रिक्वेस्ट मत कीजिए हम।
चलिए देखिए शर्मा गई है, कह रहे कि नहीं रिक्वेस्ट मत कीजिए। तो आप इन चेहरे को देखिए और इन्हें समझिए, बिहार के, बंगाल की रहने वाली है, बिहार पहुंचती है, मेहनत करती है, काम करती है, दिन रात मेहनत करती है और वायरल हो जाती है। भी हमसे बातचीत कर रही थी। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। इनकी बातचीत कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।